जो सबसे मेन मेरा उपलब्धियों में गिनती आई लिटिल फ्लावर स्कूल से लेकर के सतबनिया तालाब तक के जल भराव हो जाता था। अब हमने वहाँ पे नाली निर्माण किया है और पानी निकासी के लिए सीधा डायरेक्ट नाले पे प्रवेश किया है, इसलिए आज उस क्षेत्र में जल भराव की समस्या से मुक्ति मिल गई है। अभी मैंने एक आंगनबाड़ी केंद्र बहुत ही सुंदर बनाया है। श्याम नगर क्षेत्र में मैंने आज तक कम से कम चौंसठ लोगों को आवास दिलाया है मोर जमीन मोर मकान के तहत। पूरे पूरे वार्डों में नए रोड का निर्माण किया गया है, जिसमें डामरीकरण भी हुआ है।
में हम लोग उत्कल नगर क्षेत्र में घूम रहे थे तो वहाँ के लोगों का ये तक कहना था कि राशन कार्ड के लिए लोगों को बहुत समस्या आ रही है, पार्षद कार्यालय में राशन कार्ड नहीं मिल रहा, उनका कहना था, उन जोन कार्यालय में उन्हें भटकना पड़ रहा है। इस पर थोड़ा विस्तार कीजिए, ये क्या मामला चल रहा है?
हर क्षेत्र में देखा जाए तो हर क्षेत्र में सभी तरीके के काम हो चुके हैं। वार्ड की जनता को परेशानी ना हो करके हमने कोरोना काल में वार्ड के लोगों के लिए अनेक प्रकार के अनाज घर घर पहुंचाए, सूखे अनाज बांटने का काम किया।
आने वाले छः माह के बाद नगर निगम का चुनाव है, आपकी तैयारी कैसी है? और जय जोहार chhattisgarh, आप मन देखत हो news72। news72 की टीम वार्डों के सर्वे में निकली हुई है, जबकि यहाँ छः माह के बाद नगरीय निकाय का चुनाव होना है। इसी सिलसिले में आज हम सिविल लाइन वार्ड पार्षद, अ, श्रीमती Nilam Nilkanth Jagat जी के कार्यालय में आए हैं। हम उनसे जानेंगे कि वार्ड के विकास के लिए इन साढ़े चार वर्षों पूरे होने जा रहे हैं, क्या-क्या काम हुआ। सबसे पहले नीलम जी, आपका news72 में स्वागत है।
जी नमस्कार, अ, मैं Nilam Jagat.
नीलम जी, हाँ, news72 निकली हुई है सर्वे करने। साढ़े चार वर्षों में आप जब से पार्षद बनी हैं, इस वार्ड में सिविल लाइन एरिया काफ़ी वीआईपी एरिया माना जाता है। आप अपने कार्यकाल में कौन-कौन से विकास के काम नगर निगम के माध्यम से यहाँ करवाई हैं, थोड़ा प्रकाश डालिए, विस्तार से बताइए, जनता जानना चाहती है।
उपलब्धियों का अगर बयान किया जाए तो अनेकों उपलब्धियाँ हैं। भवन, रोड, नाली निर्माण अनेकों कार्य हुए हैं, जिस पे मैं बोलूँगी कि जब जो सबसे मेन मेरा उपलब्धियों में गिनती आएगा सबसे पहले में, जो कि लिटिल फ्लावर स्कूल से लेकर के सतबनिया तालाब तक के जल भराव हो जाता था, जो कि जल भराव एक बहुत ही गंभीर समस्या थी। लोग इससे आवाजाही में बहुत ही परेशानी होती थी, इस वजह से लोग बहुत परेशान थे। तो सबसे मेन काम हुआ है जल भराना का दूर हो गया है। अब हमने वहाँ पे नाली निर्माण किया है और पानी निकासी के लिए सीधा डायरेक्ट नाले पे प्रवेश किया है, इसलिए आज उस क्षेत्र में जल भराव की समस्या से मुक्ति मिल गई है। सेम इसी तरीके से ही रावण पुतला क्षेत्र के पास में भी जल भराव की समस्या थी और वहाँ पे भी इस तरीके से हम लोग नाली निर्माण करके वहाँ के लोगों को भी जल भराव समस्या से मुक्त किया है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण काम है ताकि काम है, क्योंकि जल भराव एक बहुत बड़ी समस्या है। थोड़ी सी पानी गिरे तो लोगों को इतनी समस्या होती है, लोग रात को भी गिरे तो सो नहीं पाते हैं, दिन में भी परेशान रहते हैं। तो ये बहुत ही मेरे को ऐसा लगता है कि बहुत महत्वपूर्ण काम हुआ है, जल भराव को रोक, रोका हमने है। और दूसरी बात ये है कि आंगनबाड़ी, आंगनबाड़ी बच्चों की एक झूला घर की तरह है, एक प्राथमिक केंद्र की तरह है। तो अभी मैंने एक आंगनबाड़ी केंद्र बहुत ही सुंदर बनाया है। और तीसरी ये है कि रावण पुतला परिसर में, जो कि एक शहर का बहुत ही मेन पॉइंट था, सुंदर पॉइंट था, और वहाँ पे डंपिंग पॉइंट बन गया था। इतना बड़ा क्षेत्र होने के बावजूद भी लोग यहाँ पे कबाड़ी और बहुत गंदगियाँ फैला रहे थे। उस क्षेत्र में मैंने भवन बनवाया है, शेड डलवाए हैं, जो कि शेड डलवाने के बाद में आज लोग इतने खुश हैं, ताकि लोगों को उस शेड के कारण में कहीं बाहर से लोग आ रहे हैं तो वहाँ पे रुक रहे हैं, छाँव मिल रहा है, पानी से बच रहे हैं, धूप से बच रहे हैं। वह शेड भी बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहा है आज। और इस तरीके की मैंने बहुत सारे काम किए हैं। और श्याम नगर क्षेत्र में, श्याम नगर में क्षेत्र में मैंने आज तक कम से कम चौंसठ लोगों को आवास दिलाया है। मोर ज़मीन मोर मकान के तहत में वहाँ पे चौंसठ लोगों को अपने पर चौंसठ परिवारों को नए घर की सुविधा दी है। वो आज लोग वहाँ के लोग इतने खुश हैं, उन्होंने कहा कि मैडम आपके आते ही हमें नए छत की सुविधा मिल गई है करके वो लोग आज बहुत खुश हैं। इस तरीके की अनेकों उपलब्धियाँ हैं मेरे कार्यकाल में। और रोड रोड भी बनाए गए हैं। रोड पूरे छे, पूरे वार्डों में नए रोड का निर्माण किया गया है, जिसमें डामरीकरण भी हुआ है और सीसी रोड का भी काम हुआ है। और पुल बनाए गए हैं जिससे कि नालियों में कचरा बहुत फंस जाता था, लोगों को आने जाने में दिक्कत होती थी, गंदगी फैलती थी, बदबू फैलता था, तो इसलिए पुल अनेक जगह में पुल का निर्माण किया गया है। सतबनिया तालाब मेरे यहाँ एक बहुत ही मेन पॉइंट है। सतबनिया तालाब का सौंदर्यीकरण के लिए मैंने प्रस्ताव दे रखा है, परंतु वहाँ पे गंदगी बहुत हो जाती तो उसकी सफाई का बार बार मैंने ध्यान रखते हुए हमने हर वर्ष सफाई करवाते रहते हैं तालाब का, ताकि गंदगी ना फैले तालाब में और वहाँ के लोग बदबू से मुक्त रहे, खुश रहे, उन्हें शुद्ध ताज़ा हवा मिल सके। इस तरीके की अनेकों सुविधाएँ मैंने अपने वार्डवासियों के लिए करने की पूर्ण कोशिश की है। और उसके बावजूद भी अगर मुझसे कोई काम रह गए हैं, छूट गए हैं, तो मैं वार्डवासियों से निवेदन करती हूँ, 72 के माध्यम से मैं उनसे निवेदन करती हूँ कि वो आकर मुझसे संपर्क करें।
बहत्तर।
अगर कोई छूटा है तो मैं वो कार्य भी पूर्ण करने की कोशिश करूँगी।
नीलम जी, हम लोग वार्ड के सर्वे में भी थे, तो सर्वे में हम लोग उत्कल नगर क्षेत्र में घूम रहे थे, तो वहाँ के लोगों का ये तक कहना था कि राशन कार्ड के लिए लोगों को बहुत समस्या आ रही है, पार्षद कार्यालय में राशन कार्ड नहीं मिल रहा, उनका कहना था, और जोन कार्यालय में उन्हें भटकना पड़ रहा है। इस पर थोड़ा विस्तार कीजिए, ये क्या मामला चल रहा है?
देखिए, पार्षद कार्यालय में पूरे सिविल लाइन वार्ड का राशन कार्ड बढ़ रहा है, आपके सामने मौजूद है, राशन कार्ड सारे रखे हुए हैं। और बात अगर उत्कल बस्ती की की जाए तो वह उत्कल बस्ती परिसीमन में जुड़ी थी पूर्व चुनाव के पहले, तो वहाँ बाबू जगजीवन राम में वहाँ पे आता था, वहाँ का एरिया बाबू जगजीवन राम में आता है। तो आज भी, आज भी उस राव बाबू जगजीवन राम के नाम पे वहाँ के कार्ड को, कुछ कार्ड है बारह सौ पंद्रह सौ करीब कार्ड है, वहाँ के कुछ कार्ड को जोन दस में भेज दिया गया था और जोन दस में भेजने के कारण में हम वहाँ के लोगों को कार्ड नहीं वितरण कर पा रहे थे, इसलिए उन्हें थोड़ी सी असुविधा हुई है। पर मैंने जोन कमिश्नर जी से बात करके, जोन दस के कमिश्नर से बात करके हमने अपने कार्ड मंगवा लिए हैं और बहुत जल्द ही कार्ड वितरण का काम चालू कर देंगे। कबीर चौक के आगे में अंबेडकर चौक में ही है अंबेडकर भवन। वो क्या है कि पहले छोटे मोटे कार्य हुआ करते थे शादी ब्याह का, पर कुछ समय से रोक लगा दिए गए थे। पर अब हमने नगर निगम की सहायता से वहाँ पे ऊपर में और बड़ा सा
कितनी, कितनी राशि उसमें खर्च किया गया नगर निगम के द्वारा और शहर के मध्य स्थित है और शादी ब्याह कोई छोटा मोटा कार्य नहीं होता। नीलम जी, आपने बहुत अच्छा प्राथमिकता दी, बहुत बड़ा काम है, थोड़ा विस्तार से बताइए कितना राशि उसमें खर्च।
पहले शादी में आज तक के बहुत पैसे खर्चा होते हैं, शादियों में बहुत पैसे खर्च होते हैं, मैं इस बात को मानती हूँ। और बहुत से लोग जो पैसे वाले होते हैं उनको पैलेस लिया जाता है, भवन की सुविधा मिल जाती है, पर गरीब लोगों के लिए यह करना मुमकिन नहीं होता है। इसलिए हम लोगों ने बहुत कम राशि में अंबेडकर भवन जो कि दिया जाता है मांगलिक कार्यों के लिए, वहाँ पचास लाख की लागत लगाकर भवन बनवाया गया है और वह मुख्य रूप से गरीब जनता के लिए, शादी के लिए ही उसे ध्येय रख के उस भवन का निर्माण हुआ है और बहुत सुंदर बना है, बहुत ही सुंदर है।
आकाशवाणी क्षेत्र की बात कह रहे थे, बस्ती है, घनी बस्ती है, वहाँ पर जल नल जल योजना अमृत जल मिशन के अंतर्गत क्या काम करवाए हैं? सड़कों के अंदर तक कंक्रीटिंग का काम है और भी सामुदायिक भवन है और निराश्रित पेंशन इन्हीं लोगों को ज़्यादा ज़रूरत रहती है। उत्कल समाज के बहुत से लोग वहाँ रहते हैं, तो इनको निराश्रित है, वृद्धा पेंशन योजनाएं हैं, महतारी वंदन योजना है, इन और प्रधानमंत्री आवास योजना है, इन इनके अंतर्गत कितने लोगों को आपने लाभ दिलाया, थोड़ा विस्तार से।
आप उत्कल नगर की बस्ती की बात करते हैं तो वहाँ पे मैंने पाइपलाइन डलवाए हैं, पूरे हर घर में कनेक्शन करवाया है और वहाँ पे दो भवन बनवाए गए हैं, अभी तक के दो भवन बनवाए हैं। और आंगनबाड़ी के लिए भी मैंने लिख के दे रखा है, अभी तक के शासन से स्वीकृति नहीं आ पाई है। अगर वहाँ पे जैसे ही शासन से स्वीकृति आती है तो मैंने आंगनबाड़ी के लिए भी कहा गया है, वहाँ पे बहुत जल्द एक आंगनबाड़ी तैयार हो जाएगी। और दो भवन का कार्य पूर्ण होने को है, एक भवन पूर्ण हो चुका है और दूसरी पूर्ण होने को अभी बची हुई है। और निराश्रित पेंशन वहाँ पे क्योंकि बहुत ही गरीब वर्ग के लोग रहते हैं, तो वहाँ पे मैंने देखा है कि जहाँ तक हो सके सब हमारे एज हो जाने के बाद में कुछ लोग ऐसे रहते हैं, कुछ विधवा हो जाते हैं, कुछ बुजुर्ग हो जाते हैं, उनको अपन नगर निगम की सहायता से पेंशन की सुविधा दिलाते हैं। मैं खुद वहाँ पे बैठकर अपने वार्डों के लोगों के लिए उस सामुदायिक भवन में जो जो वहाँ पे जो कि अपन भवन बनवाए हैं, उस सामुदायिक भवन में बैठकर निराश्रित पेंशन का फॉर्म डलवाती हूँ और लोगों को सुविधा दिलवाया जा रहा है। और ऐसे कुछ बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि महतारी वंदन का ही फॉर्म हमने उसी वार्ड में, उसी उसी क्षेत्र में बैठ के, उसी क्षेत्र में बैठ के महतारी वंदन का फॉर्म डलवाए हैं, जिससे लोगों को शासन का पूर्ण लाभ मिल सके और असुविधा ना हो, इधर उधर ना भटके, इसी वजह से अपन उसी जगह में, उसी क्षेत्र के भवन में बैठकर यह सब काम करते हैं।
सफाई की व्यवस्था को लेके आए दिन लोगों को पार्षद से बहस करते देखा जाता है। सफाई के स्वास्थ्य को लेके वहाँ पर आप कितने जागरूक हैं, कैसे कितने लोगों की टीम लगाई है, थोड़ा बताएं।
स्वास्थ्य शिविर वहाँ पे समय समय पे मैं स्वास्थ्य शिविर भी लगवाते रहती हूँ, कभी नेत्र के लिए, कभी पूरे बॉडी चेकअप के लिए। इस तरीके से लोगों का स्वास्थ्य का भी ध्यान नज़र ध्यान में रखते हुए उनके स्वास्थ्य शिविर लगाया जाता है। और स्वास्थ्य रहना है तो सफाई रखना ज़रूरी है। तो सफाई रखने के लिए मैं हर हफ्ते हफ्ता में जो हमारे जोन गैंग आती है, अक्सर गैंग वहाँ पे भेजा करती हूँ, क्योंकि वहाँ पे बड़ा नाला है और बड़ा नाला में बहुत सारी गंदगी हो जाती है, बाहर से भी कचरे आते हैं, बस्ती के लोग भी डाल देते हैं। तो इसीलिए मैं हर हर वक्त वहाँ पे सफाई होता रहे, गंदगी ना बढ़ बढ़े, बिना बीमारी ना पनपे करके, इसलिए बहुत सारे बार बार सफाई का ध्यान रखते हुए हाँ कम से कम हफ्ते में गैंग को भेजा जाता है और अपने भी लोग आते रहते हैं, सफाई कर्मचारी लोगों को वहाँ भेजा जाता है, झाड़ू किया करवाया जाता है और फॉगिंग भी किया जाता है। इस तरीके से स्वास्थ्य का ध्यान में रखते हुए बहुत से कार्य करती हूँ।
कोरोना काल कार्यकाल आपने देखा है, कोरोना कार्यकाल में आपके द्वारा जनता के हित में जो काम किए हो, थोड़ा उस पर प्रकाश डालें।
हम लोगों ने जैसे ही पार्षद बने हैं, हमारे साथ साथ कोरोना आ गई। कोरोना के आते ही हमें बहुत सारी अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। कोरोना एक ऐसी बीमारी हो गई थी जो कि हमने ना कभी सुना था, ना कभी जाना था। हम उस कोरोना काल में इतने परेशान थे, फिर भी हमारे वार्ड की जनता को परेशानी ना हो करके हमने कोरोना काल में नगर निगम की सहायता से, हमारे महापौर जी की सहायता से, हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी की सहायता से हमारे वार्ड के लोगों के लिए अनेक प्रकार के अनाज घर घर पहुंचाए, सूखे अनाज बांटने का काम किया गया और फॉगिंग, रोज़ फॉगिंग करने का काम किया जाता था और सैनिटाइज़र वगैरह, मास्क वितरण, ये सारे बहुत से काम किए गए। यहाँ तक कि दवा तक के उनको पहुँचाया गया था। कोरोना काल हमारे लिए एक बहुत ही कठिन एक परीक्षा की घड़ी थी और उस परीक्षा की घड़ी में हमने लोगों तक दवा, खाना, अनाज सब पहुंचाकर हमने जीत हासिल की है और हमारे उस उस समय हमारे कार्यकाल में बहुत सुरक्षित लोग बाहर निकल गए हैं।
अभी राशन कार्ड की बड़ी समस्या सुनने को मिलती है, नया राशन कार्ड बनाया जा रहा है, पुराना रद्द हो गया है। तो ये राशन कार्ड अभी हम देख रहे हैं आपके कार्यालय में भी, हम अपने कैमरामैन से कहेंगे कि ये राशन कार्ड जो कार्यालय में रखे हुए हैं उनको थोड़ा विस्तार से दिखाएं। तो ये आप कैसे यहाँ लोगों को, वार्ड के लोगों को बुलवा कर देती हैं या उस क्षेत्र में जाकर वितरण किया जाता है, किस प्रकार से, थोड़ा राशन कार्ड पर बताइए।
जैसे कि अभी आप लोग देख रहे हैं राशन कार्ड का कार्यक्रम बहुत तेज़ी से चल रहा है और हम यहाँ के लोगों को इसी मेरे ही कार्यालय, क्योंकि यह कार्यालय बहुत ही अभी फेमस हो चुका है, लोग जान रहे हैं कि मैडम आके यहाँ पे बैठती हैं और राशन और हर छोटे-छोटे काम भी यहाँ पे किया जाता है। जैसे कि कुछ शिविर लगाना है, राशन कार्ड बंटवाना है, अनाज बंटवाना है, कॉपी पुस्तक बंटवाना है, जो भी पेंशन की शिविर लगवाना है या पेंशन हर माह पेंशन बढ़ता है, यह भी कार्य मेरे ही कार्यालय में इस रावण पुतला परिसर में ही किया जाता है। तो यह परिसर एक जाना पहचाना परिसर हो चुका है कि यह पार्षद कार्यालय है और यहाँ पे नियमित रूप से काम होता रहता है, इसलिए यह स्थान चुना गया है। और लोग यहाँ पे जानते हैं कि यहाँ पे कुछ हो ना हो लेकिन मैडम तो ज़रूर मिलेगी, पार्षद मैडम, इसलिए लोगों का आना जाना लगा रहता है, मिलने आते रहते हैं, अपनी अपनी समस्याओं को लेकर के आते हैं। इसलिए यहाँ पे मैं राशन का कार्ड बंटवा रही हूँ ताकि लोगों को असुविधा ना हो। पर लेकिन उत्कल नगर बस्ती में, उत्कल नगर बस्ती में अभी तक ये कार्ड नहीं आया था, इसलिए वहाँ के लोगों का थोड़ा सा थोड़ा सा दूर हो जाता है वह क्षेत्र। तो मैंने सोचा है कि वहाँ पे उस उस एरिया के लोगों का वहाँ पे कार्ड बंटवाया जाए करके, तो वहाँ पे भवन पे अपन वहाँ के लोगों का वहीं पे बांटेंगे उस क्षेत्र के लिए।
टाइमिंग क्या रहेगा वहाँ पर कार्ड बांटने का और यहाँ पर आपका बैठने का टाइमिंग क्या है? ये रावण पुतला राजेंद्र नगर में जो आपका कार्यालय आप यहाँ से संचालित करती हैं, यहाँ पर बैठने का आपका टाइमिंग क्या है, थोड़ा लोगों को बताएं।
कार्यालय मेरे सुबह से लेकर शाम तक के खुले रहते हैं और मैं यहाँ पे कम से ग्यारह बजे से दो बजे तक के आपको मिल ही जाती हूँ। और राशन कार्ड तो अपन सुबह से चार पाँच बजे तक के बांटते, जब तक के लोग आते रहते हैं बांटना चालू रहता है, क्योंकि लोग आ रहे हैं तो हम उनको वापस नहीं भेज सकते। लोग आ रहे हैं अपनी समस्या को लेकर के, अपनी कार्ड को लेकर के, नया कार्ड उनको लेके जाना है, पुराना कार्ड जमा करना है, तो ये काम निरंतर चलते रहता है।
आने वाले छः माह के बाद नगर निगम का चुनाव है, आपकी तैयारी कैसी है और क्षेत्रवासियों के लिए क्या संदेश है, थोड़ा बताएं।
मैं अभी तो तैयारी यही है, मैं मैं चाहती हूँ कि मैं उनसे जाकर कुछ ना कहूँ, वो खुद मुझे आकर कहें कि मैडम आप ही फिर से दोबारा आकर खड़े हुई है इस चुनाव में, क्योंकि मैंने इस तरीके से मेहनत कर रही हूँ और आगे मेरे पास इतने थोड़ा सा समय जो भी बचा है, अगर मुझसे कुछ त्रुटि रह गई है, कोई काम रह गया है, तो मैं उनसे अपील करती हूँ न्यूज़ के माध्यम से कि वो मुझसे आके संपर्क करें कि मैडम ये काम रह गया है, तो मैं उसमें भी पूर्ण रूप से कोशिश करूँगी कि जो भी अधूरे काम रह गए हैं उसे मैं पूर्ण करूँ। और अभी तक के मैं सब काम करते आ रही हूँ, जो भी मेरी जनता कहती है, मेरे का लोग कहते हैं, मैं बोलती हूँ कि हाँ ठीक है ये हो जाएगा करके, और मैं प्रस्ताव तुरंत बना के नगर निगम से महापौर जी से भेंट करके वह काम करने में तत्पर रहती हूँ। मैंने अभी तक के भवन, नाली का काम, रोड का काम, यहाँ पे विगत वर्षों तीस वर्षों से करीब बूढ़ी माँ मंदिर से लेकर गोवर्धन चौक तक के रोड नहीं बना था, आज वहाँ पे पूरी डामरीकरण हो चुकी है। श्याम नगर जो क्षेत्र है, श्याम नगर छोटा सा एक क्षेत्र है मेरे में आता है, वहाँ पे कई वर्षों से रोड नहीं बना था, वहाँ पे भी डामरीकरण हुआ है, सीसी रोड बना है, भवन बन गया है। इस तरीके से वहाँ पे भी श्याम नगर एरिया में भी बहुत से अनेकों काम हुए। हर क्षेत्र में देखा जाए तो हर क्षेत्र में सभी तरीके के काम हो चुके हैं। फिर भी मैं निवेदन करती हूँ अपने वार्ड की जनता से, अगर कुछ छूटा है तो मुझसे आके ज़रूर संपर्क करें।
ये थी कांग्रेस की पार्षद Shrimati Nilam Neelkanth Jagat, civil line ward से पार्षद हैं और उन्होंने अपने साढ़े चार वर्षों के कार्यकाल के दौरान वार्ड के विकास के लिए क्या-क्या काम किया, जनता के हित के लिए क्या काम किया है, महिलाओं के हित में क्या कार्य किया, विस्तार से आपको जानकारी दे रही थी। आप देखते रहे news72. मैं हूं हरिबंधु नायक। नमस्कार।